साउथ की टॉप क्लास मूवीज को बॉलीवुड तड़का लगाकर इंडियन ऑडियंस के सामने रखना ये हमारे लिए कोई नई बात नहीं है। और बात करें हमारे Akshay Kumar जी की, तो इन्होंने गब्बर, भूल भुलैया, राउडी राठौर जैसे ऑफिशियल रीमेक्स में ऑलरेडी काम कर लिया है और अब वो फिर से एक बार साउथ रीमेक में आपको हंसाकर डराने या कहे डराकर हंसाने वाले हैं, क्योंकि Akshay Kumar की most awaited horror comedy film Laxmmi Bomb का ट्रेलर हो गया है रिलीज। और अगर आपको पता नहीं है तो Laxmmi bomb साउथ की सुपरहिट फिल्म कंचना का रीमेक है और कंचना फिल्म के हीरो राघव लॉरेंस, इन्होंने खुद इस मूवी को प्रोड्यूस किया था और अब वो Laxmmi bomb के भी प्रोड्यूसर और डायरेक्टर हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात तो मैं ये कहूंगा कि आजकल की जो ये Web Series या मूवीज आ रही है जिसे हम फैमिली के साथ बैठकर देख ही नहीं सकते, ऐसे टाइम पे ये मूवी आपके लिए एक साफ सुथरी फैमिली के साथ बैठकर एंजॉय कर सके ऐसे मूवी होने वाली है। और अगर आपने कंचना मूवी देखी है तो ऑफिशियल रीमेक होने के कारण ये 90% सेम होने वाली है। ट्रेलर देखकर एक बात मुझे बड़ी अजीब सी लगी, इसका बैकग्राउंड स्कोर कहीं पर भी जरा सा भी हॉरर या इंटेंस म्यूजिक जिसे कहते हैं वो मुझे सुनाई नहीं दिया। और ट्रेलर के बीच में जो टैगलाइंस आती है उसे पता चल जाता है कि ये मूवी धमाकेदार horror comedy साबित होने वाली है। ट्रेलर के लास्ट में Akshay Kumar यानी कि लक्ष्मी एक सीन में मुझे संघर्ष फिल्म के आशुतोष राणा की भी याद दिलवाती है। मैंने तो कंचना मूवी देखी है तो मुझे स्टोरी लाइन का पता है, पर Yogi bolta hai कि अक्षय सर के परफॉर्मेंस को मद्देनजर रखते हुए इस मूवी को देखना तो बनता है। अरे हाँ, लोगों के आजकल के लाइक डिसलाइक का रेशो देखते हुए Laxmmi bomb का ट्रेलर आते ही Fox star studios और Disney hotstar वालों ने ऑलरेडी लाइक डिसलाइक का व्यू काउंट बंद कर दिया है। 9 नवंबर से डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर बरसने आ रही है लक्ष्मी। अब ये मूवी लक्ष्मी बनकर बरसेगी या Laxmmi bomb की तरह फूटेगी, ये तो 9 नवंबर को ही पता चल जाएगा। चैनल नया है और आपको लगता है कि योगी ऐसे ही बोलता रहे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।